Hello friends, welcome back my YouTube channel msmaths, जहां अपलोड करता हूं BSc मैथमेटिक्स एंड फिजिक्स से related video lecture. So in this video I will explain a question for a group theory. So अगर आपने Group theory के सारे वीडियोस नहीं देखे हैं तो हमारे प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में गिवन है। तो बात करते हैं यहाँ पे इस क्वेश्चन के बारे में। सो क्वेश्चन है हमारे पास में, if F is this permutation and G is this permutation, then find, uh, then find the FOG. Like आपको कंपोजिट फाइंड करना है, इसका कंपोजिशन फाइंड करना है, या फिर आप इसको प्रोडक्ट भी कह सकते हैं। तो आपको अगर FOG फाइंड करना है तो एक्चुअली इसका मतलब क्या होता है, देखो FOG का मीनिंग क्या होता है। हम अगर बात कर रहे हैं जनरल फॉर्म में, सर FOG का यहाँ पे मतलब होता है एफ ऑफ जी एक्स, इसको हम कहते हैं एफ को बाहर रखते हैं, अंदर हम रखते हैं जी एक्स, ठीक है। अब अब मैं एक एलिमेंट की बात कर लेता हूँ, लाइक यहाँ से अगर मैं जी का एक थ्री एलिमेंट ले लेता हूँ तो हम बात करते हैं एफ ऑफ जी थ्री, अगर मुझे ये फाइंड करना है, है ना। लाइक अगर मैं यहाँ कह देता हूँ कि एफ ऑफ जी मुझे अगर थ्री फाइंड करना है तो यहाँ पे हम एक्स की जगह थ्री रखेंगे। तो अब देखो जी थ्री मतलब जी थ्री की इमेज कौन है, टू है, तो हम ये क्या हो जाएगा, एफ टू हो जाएगा। अब आप देखें कि एफ टू का मतलब क्या है, टू हो जाएगा, तो यार इसका आंसर क्या हो जाएगा, वन आ जाएगा। जनरल हम एक और क्वेश्चन यहाँ पे समझते हैं, जैसे एफ ओ जी अगर आपको कह रहा है लाइक वन, अगर मैं बात करता हूँ वन, तो ये वन हो जाएगा। अभी क्या करना है आपको, यहाँ पे लिखना है एफ, अंदर क्या करना है, जी वन लिखना है। अब देखें आप जी वन जो है वो फोर पे जा रहा है, तो यार अंदर क्या आ जाएगा, जी वन की वैल्यू फोर आ जाएगी और एफ फोर की वैल्यू क्या आ जाएगी, वन आ जाएगी, मतलब इसका वैल्यू आपको वन मिल गया। ओके, एफ टू का वैल्यू यहाँ पे टू मिलेगा ना यार, वन थोड़ी मिलेगा। ओके, तो ये चीज आपको क्या करनी है यहाँ पे इस टाइप से फाइंड करनी है। बट हम ऐसा तो कर नहीं सकते कि सबके लिए ऐसा करें, तो हम क्या करेंगे, इसको लाइक परम्यूटेशन की हेल्प से करेंगे और कैसे हम इसको सॉल्व करेंगे वो हम यहाँ पे देखेंगे। बट जो इसका कंसेप्ट होता है वो ये होता है जो कि मैंने आपको यहाँ पे क्लियर कर दिया है, ठीक है। तो अब हम यहाँ पे इसको एक परम्यूटेशन के फॉर्मेट में देखते हैं और उसको सॉल्व करते हैं। तो देखें आप यहाँ पे जब आपको ये चीज फाइंड करना है, यानी कि एफ ऑफ जी अगर आपको फाइंड करना है तो आप एफ को आगे लिखेंगे, यानी कि वन टू थ्री फोर आगे आ जाएगा, ये थ्री टू फोर वन आ जाएगा, यहाँ वन टू थ्री फोर हो जाएगा, यहाँ फोर वन टू थ्री हो जाएगा। ओके, अब आपको क्या करना है, एक्चुअली जब भी इस टाइप के क्वेश्चन होते हैं तो यहाँ पे जो आपको ऑर्डर दिख रहा है, मतलब फोर, फोर के बाद में वन, फिर टू, फिर थ्री, वैसा का वैसा आपको यहाँ बनाना पड़ता है। कैसे बनाते हैं यार ये, ये हम यहाँ पे देखेंगे। देखो ये कैसे बनाना, आपको सबसे पहले तो इसको लिखना एज इट इज। तो यार हमने क्या कर दिया, इसको एज इट इज लिख दिया, जैसा का तैसा लिख दिया। अब क्या करना आपको यहाँ पे इसको ऐसा बनाना, मतलब ये वाली लाइन आप यहाँ लिख दो तो फोर वन टू थ्री। अब जब हमने फोर वन टू थ्री लिख ही दिया है तो यार फोर का पूरा कॉलम आगे आएगा, वन का पूरा कॉलम पीछे जाएगा, फिर टू का वहीं रहेगा। लाइक एक काम करना ना आपको भाई, अगर आपने फोर को आगे लिखा है तो मतलब ये पूरा कॉलम आएगा, तो यार फोर के साथ में तो वन है, वन के साथ में भाई साहब थ्री है, टू के साथ में टू है, थ्री के साथ में फोर है, तो यार इस टाइप से आपको क्या करना पड़ेगा, कन्वर्ट करना पड़ेगा। सो यार ये हो जाएगा एफ ऑफ जी। ओके, यहाँ से हम अगर लिखेंगे एफ ऑफ जी, अब आप देख सकते हैं कि इसका ये वाला रो और इसका ये वाला रो आपस में इक्वल है। तो यार जब ये इक्वल हो जाता है ना, तो हम क्या करते हैं, इसकी ये वाला रो और इसका ये वाला रो दोनों को एक परम्यूटेशन बना देते हैं, यानी कि ये हो जाएगा one two three four and ये हो जाएगा वन थ्री टू फोर। तो ये आपके पास में क्या आ जाएगा, इसका परम्यूटेशन आ जाएगा। और अब आपको अगर कहें कि इसको साइक्लिक फॉर्म में लिखना है, यानी कि ट्रांसपोजिशन फॉर्म में लिखना है, यानी कि आपको चलो पहले साइकिल के फॉर्म में लिख देते हैं, अगर आपको कह दे इसको साइकिल्स के फॉर्म में लिखना है तो यार साइकिल्स के फॉर्म में कैसे लिखते हैं, साइकिल के फॉर्म में देखो वन वन पे जा रहा मतलब एक साइकिल हो जाएगा, टू थ्री पे जा रहा, थ्री टू पे जा रहा मतलब एक साइकिल हो जाएगा, फोर फोर पे जा रहा मतलब ये एक साइकिल हो जाएगा। अब क्या करना आपको, अगर इसका ट्रांसपोजिशन करना है, अगर आपसे पूछे इसका ट्रांसपोजिशन, ट्रांसपोजिशन अगर इसका निकालना है तो कैसे निकालते हैं, देखो वन का ट्रांसपोजिशन निकालने के लिए वन से जस्ट आगे कौन आ रहा है, टू आ रहा है, तो वन का ट्रांसपोजिशन वन टू होगा और टू वन होगा जस्ट इस एक का ट्रांसपोजिशन है ना। फिर अगर टू थ्री की बात करें तो ये तो ये खुद ही ट्रांसपोजिशन की फॉर्म में ही है, तो टू थ्री टू थ्री रहेगा। अगेन वापस फोर, तो फोर को क्या करना है, फोर का जस्ट आगे वाला एलिमेंट मतलब वन, भाई फोर के आगे वाला एलिमेंट वापस क्या हो जाएगा, साइकिल रिपीट हो रहा है तो वन आ जाएगा। तो मतलब क्या करना, फोर वन लिखना है एंड वन फोर लिखना है। तो यार ये क्या बन गया आपके पास में, ट्रांसपोजिशन बन गए। इन ट्रांसपोजिशन के नंबर के बेसिस पे हम ये देखते हैं कि ये हमारा एफ ओ जी है वो ऑड परम्यूटेशन है या इवन परम्यूटेशन है, तो वो देखने के लिए हम इसको काउंट करते हैं। तो यार काउंट करने पे फाइव आ रहा, मतलब ये कैसा है, ऑड परम्यूटेशन है, ये ऑड परम्यूटेशन हो जाएगा। इस टाइप से अगर आपसे पूछ भी ले कि F O G is F O G odd और इवन, तो आप कह सकते हैं कि F O G is odd, F O G यहाँ पे ऑड परम्यूटेशन हो जाएगा। तो ये कंसेप्ट आप यहाँ पे ध्यान रख सकते हैं। अगर आपसे पूछे कि यार जी ऑफ एफ निकालो तो उस कंडीशन में क्या करेंगे, हम इसको आगे लिख देंगे, इसको पीछे लिख देंगे, फिर इसके अकॉर्डिंग इसको चेंज करेंगे। वही काम करना, हमेशा ध्यान ये रखना है कि जो पीछे वाला है वैसा, जो पीछे वाले की जो नीचे वाली लाइन है ना, उसी के जैसा आपको इसको बनाना है ना, इसमें क्रॉस में आपको ये कैंसिल करना है। तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। सो आई होप आपको ये पूरा कंसेप्ट जो है वो क्लियर हो गया होगा। So thanks for watching this video, keep watching msmaths and subscribe the channel msmaths.